हेलो बच्चों मैं हूँ सुधार डबराल, वेलकम पर माई चानल, आज की क्लास में हम क्लास 10 का चैप्टर अरिफ्मेटिक प्रोग्रेशन के exercise 5.3 का question number 10 करने जा रहे हूं, मैंने exercise 5.3 के question 1 to question 9 तक की video upload कर दी है, आप जाकर उनको देख सकते हैं, अब हम question number 10 करेंगे, चली बच्चों वीडियो स्टार्ट करते हैं, question number 10, show that a1, a2 and so on, an and so on, form an ap, where an is defined as below, और इस question के दो पार्ट से, also find the sum of first 15 terms in each case, okay बच्चों, question के according हमें कहा गया है कि हमें एक ap बनानी है, okay, हमें एक ap form करनी बनानी है, जिसमें हमें कहा कि an को defined किया गया है, यह है आपका first part, और यह है आपका question का second part, okay बच्चों, तो इस question के according हमारे पार्ट से गिवन हैं, और हमें इनका solve करना है, तो first part में पर solve करनी हैं पहले, an equals to 3 plus 4n, okay, अब हमारे पास एक question है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, let's putting n equals to 1, 2, 3 and so on, हम यहाँ पर n को एकवा 1 लेकर solve करेंगे, एकवा n को 2 लेकर solve करेंगे, और एकवा n को 3 लेकर solve करेंगे, बस 3 solutions तक solve करेंगे, यह AP जो आप बनाएंगे, 3 terms तक बना दीजिए, उसके बार मैं बताऊंगे, क्या करना है, हम पहले n को 1 रखके solve करेंगे, इस यह पर, तो an equals to 3 plus 4n, a equals to 3 plus 4 multiply n की जगे क्या रखनेगे, 1, now a equals to 3 plus 4 बना 4, a equals to 7, हमारे पास a1 आगया, 1st time आगया, फिर हम अब n को 2 लेकर चलेंगे, okay, now वही formula जो हमें question में given है, an equals to 3 plus 4n, now n हम क्या लेंगे, 2, 3 plus 4 multiply n की जगे 2, now a2 equals to 3 plus 4, 2 is a 8, a2 equals to 11, हमारे पास a2, 11 आगया, अब हम n 3 लेकर solve करेंगे, और formula यह लेकर apply करेंगे, जो हमें question में given है, an equals to 3 plus 4n, now a n की जगे 3 लेकर equals to 3 plus 4 multiply 3, a3 equals to 3 plus 4, तो 12, now a3 is 15, तो बच्चों हमारे पास जो a p बन कर आईए, 1st term is 7, 2nd term is 11, and 3rd term is 15, okay, now हम क्या करेंगे, हमें बोला गया है, कि a p form कीची है, तो हमें a p बना दिया है, and so on, और हमें अब find out करना है, sum of 15 terms, जाने कि s 15 find out करना है, okay, तो अब एक चीज़ देखेंगे, पहले हम इससे हम d solve कर देखें, d हमारे क्या होगा, a2 minus a1, now d equals to a2 कितना है, 11 minus 7, now d equals to 4, हमारे पास d की value आ गई है, okay, now अब हमें s 15 solve करना है, तो देखो बच्चो, a p तो हमें given है, 7, 11, और 15, and so on, d हमारे पास आ गया है, 4, a कितना है, 7, और n हमें question में कितना बोला है, 15 terms का s n find out करना है, कितने terms का, 15 terms का, now s n का formula अप्लाई करो, s n equals to n upon 2 bracket 2 a plus n minus 1 d, okay, s n की जगे हम कहां लिखने है 15, तो कि number of terms हमें 15 find, sum of 15 terms find out करना, n हमारे पास 15 जाएगा, 2 multiply a कितना है बच्चो, 7 plus n कितना है 15, 15 minus 1 and d is 4, okay, now s 15 equals to 15 upon 2, 2 times 14 plus, 15 minus 1 is 14 and 14 6 are 56, okay, now s 15 equals to 15 upon 2, multiply इंको add कर तो 14 plus 56 is 70, okay, now s 15 equals to, cancel कर तो यह जागा 35, now 35 को अगा मैं 15 से multiply कर तो, तो कितना आता है 525 हमार आंसर आ गया है, that's it, तो हमने sum of 15 terms find out कर लिए, तो आपको समझ में आया, question में हमें कहा है कि पहले तो AP बनाई है, कि उसके बाद 15 terms का sum find out कर लिए, sum of 15 terms find out कीजिए, और हमें दो क्या दे रिखे, पार्स दे रिखे इस question के, तो मैंने first part में क्या करना है, कि N की value को अगा 1, 2, और 3 रखके solve करना, हमाए पास ऐसे करके solve होगे, हम अधने AP तयार कर लिए, AP जब हमारी बन गई है, तो हम फिर B की value find out करेंगे, उसके बाद हम S 15 find out करेंगे, okay, बच्चों, so simple it is, okay, अब हमसे second part करते हैं, अब हम second part करते हैं, second part में हमें दिया गया है, A N equals to 9 minus 5 N, वही करेंगे, वैसे ही करेंगे, जैसे first part क्या था, एक बाद हम N को क्या लेकर चलेंगे, 1, 2, and 3, and so on, ठीक है, तो सबसे पहले हम N को 1 से solve करेंगे, 1 रखका, okay, तो AP हमाए पास, sorry, जो formula दिया गया, AP हा, A N equals to 9 minus 5 N, A 1, N की जाए 1, 9 minus 5 multiply 1, A 1 equals to 9 minus 5, 1 जा 5, A 1 हमाए पास आगे 4, okay, now N हम 2 रखके solve करेंगे, okay, हमें given N equals to 9 minus 5 N, now N हम 2 ही लेंगे, 9 minus 5 multiply N की जाए 2, now A 2 equals to 9 minus 5, जाए 10, और हमारे पास A 2 आगया, minus 1, क्योंकि, minus का साइन स्लिए आया है, क्योंकि 10 का साइन negative है, okay, अब हम A 3 रखके solve करेंगे, now N equals to 3, okay, now third term solve करेंगे, तो जो question में हमें given है, A N equals to 9 minus 5, जाए 10 की 3 रखके, 9 minus 5 multiply 3, now A 3 equals to 9 minus 5, ते जाए 15, now A 3 कितना हो जाएगा, minus 6, okay, minus इसलिए आया, क्योंकि 15 का साइन negative है, तो हमारे पास जो A पर आईए, वो क्या है, देखो, first term is 4, है न, ये वाला, और second term is minus 1, and third term is minus 6, and so on, okay, अब हमें sum of 15 terms find out करना है, इसके लिए सबल हम D find out कर देए, तो हमारे पास D कितना आगया, minus 5, okay, बच्चों, क्योंकि दोनों के साइन, minus 1 और minus 4, दोनों इसलिए इसलिए एड होंगे, और साइन minus का आएगा, okay, जो A P है, पहले मैं यहां पर लिख जेती हूँ कि A P हमें क्या-क्या गिवन है, A P जो हमारी I A बनके तयार हुई है, वो है, 4, minus 1, minus 6 and so on, और इसमें से हम find out करते हैं कि D हमने minus 5 किया है, A हमारे पास 4 है, और N हमें 15 लेना है, क्योंकि कोश्च में खुद बोला है कि 15 टर्म्स का हमें सम find out करना है, okay, now SN का formula apply करेंगे, SN equals to N upon 2, 2A plus N minus 1, D, now SN के जगे हम लिग देंगे, 15 equals to N के जगे 15 upon 2, bracket 2, multiply, first term है 4 plus N, N कितना है 15 minus 1, और D कितना है हमारे पास, minus 5, okay, बच्चों, now SN equals to 15 upon 2, bracket 4 टूजा, 8 plus 15 minus 1 is 14, multiply, minus 5, okay, now SN equals to 15 upon 2, bracket 8, बच्चों 14 plus में 5 negative है, तो इनको हम जब multiply करेंगे, तो हमारे पास आएगा, minus 17, okay, now SN equals to 15 upon 2, multiply, अब हम इनको subtract कर देंगे, क्यों? क्योंकि 17 negative है, और 8 positive है, okay, now इनको जब subtract करेंगे, हमारे पास आएगा 62, now इनको cancel कर दो, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, S 15 equals to, तो क्योंकि 15 और 31 आया है, इनके आपस से हम multiply करेंगे, 465 हमारा answer आगया, अच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्